नमस्कार दोस्तों, मैं Rajasthan goat farm owner Jay Toshik बोल रहा हूँ। मेरा फार्म Ajmer से बारह तेरह किलोमीटर की दूरी पे है, नेशनल हाईवे एट के पास में है। जो भाई मेरे चैनल पर नया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबा लें ताकि आने वाला नया वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। जो ये जो माल देख रहे हो, ये सिरोही नस्ल में छोटे बच्चे हैं जो कुर्बानी के लिए या नया फार्म स्टार्ट करने के लिए हो तो वो छोटे बच्चे से स्टार्ट कर सकता है। कम बजट में, कम लागत में जो फ़ार्मिंग स्टार्ट कर सकता है छोटे बच्चे तो। तो ये सोलह के जी, पंद्रह के जी, अठारह के जी, उन्नीस के जी, पच्चीस के जी तक के बच्चे इसमें मेल फीमेल शामिल है। जो भाई लेने के लिए इंटरेस्टेड है तो स्क्रीन पे दिए हुए नंबर से मुझे कांटेक्ट कर सकता है। कांटेक्ट कर सकता है, व्हाट्सअप कर सकता है। व्हाट्सअप करेगा तो अच्छा बेटर रहेगा, मैं व्हाट्सअप का ज़रूर जवाब दूँगा। कांटेक्ट में कॉल करेगा तो मैं कॉल अटेंड बहुत कम हो पाता है, मुझे थोड़ा काम रहता है तो कॉल अटेंड नहीं कर पाता हूँ। व्हाट्सअप भी कर सकते हो आप, और आपका कुछ सवाल हो तो इसमें कमेंट करके भी बता सकते हो, उसका कमेंट का जवाब जवाब दूँगा मैं। ये बच्चे मेल फीमेल इसमें शामिल है, पच्चीस मेल पच्चीस फीमेल है इसके बच्चे इसमें सिरोही के लोट में इसके अंदर। तो जो भाई लेने के लिए आधा आधा मेल फीमेल लेगा तो उसके हिसाब से मैं रेट लगा सकता हूँ। अगर ये इसमें मेल लेगा तो 240, फीमेल लेगा 230, और कोई मेरे से बात करके या फार्म आके भी बात करेगा तो हो, जो गुंजाइश होगी तो मैं कर सकता हूँ। अगर आप Advance booking कराते हो तो बेटर है, आपको माल मिल जाएगा, या फार्म आके भी बुकिंग करा सकते हो, इसमें भी कोई तकलीफ़ नहीं है। आपको जैसा माल चाहिए वैसा बन जाएगा। ये बच्चे इसमें छोटे छोटे जो नया फार्मिंग स्टार्ट कर रहा है कम बजट में तो छोटे बच्चे से स्टार्ट कर सकता है। आप छोटे बच्चे से स्टार्ट कर सकता है। और एक बात यह है कि भैया अभी गर्मी है तो गर्मी के हिसाब से आप दिन में या दोपहर को गाड़ी लोड ना करें, शाम को करें तो अच्छा है कि जो गर्मी से लू से या बकरों की कुछ जब गाड़ी में लोड होके यहाँ से चलती है तो लू से कुछ दिक्कत ना हो, तो रात को या शाम को लोड करो गाड़ी तो अच्छा है। तो आपसे लिए बहुत बेहतर है बकरियों के लिए, क्योंकि उसको कोई दिक्कत ना हो। नहीं तो अभी इस टाइम दोपहर को गाड़ी लोड करोगे तो गर्मी के अंदर तो बच्चे प्रॉब्लम में आ जाते हैं, इसलिए आप रात को या शाम को लोड करोगे इस टाइम तो अच्छा रहेगा गाड़ी कहीं के ले जाने के लिए। आपको जिसके जो भाई को माल चाहिए तो मुझसे कांटेक्ट करके, और कुछ भी सवाल है तो मुझसे कमेंट कर सकता है, या आपको माल ऐसा मिल जाएगा, जैसा आप चाहो वैसा मिल जाएगा। मुझसे कांटेक्ट पे बात करके बोल के व्हाट्सअप करके भी बता सकते हो। जो भाई Ajmer आया हुआ है वो भी मुझसे एक बार बात करके बहुत मेरे फार्म आके विजिट कर सकता है। मैं मुझसे बात कर ले या मुझे व्हाट्सअप कर दे, मैं उसे रास्ता बता दूंगा, फिर भी रास्ता बता दूंगा। Ajmer रेलवे स्टेशन से भी कोई आया हुआ है Ajmer रेलवे स्टेशन तो उससे मुझे कॉल कर दे, मैं उसको रास्ता बता दूंगा।
मेरे फार्म में मेल सिरोही में, सोजत में और गुजरी में आपको माल मिल जाएगा। बड़े से लेके छोटे से लेके बड़ा माल तक मिल जाएगा। और जो ये मेरा वीडियो अगर अच्छा लगा तो आप लाइक ज़रूर करना और आपका कुछ सवाल हो तो कमेंट करना और मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना भैया। आप वीडियो अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करना। धन्यवाद।